आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान 2600 से ज्यादा नए मरीज मिलने से कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक लाख तीन हजार से ज्यादा हो गई है। वहीं नवासी हजार से ज्यादा स्वस्थ हो चुके हैं। करीब बाईस हजार कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज चल रहा है। इंदौर में पिछले 24 घंटों के दौरान तीन सौ तिरानवे नए मरीज मिलने से कोरोना संक्रमितों की संख्या उन्नीस हजार पांच सौ अठारह तक पहुंच गई है। यहां अब तक चौदह हजार नौ सौ चौसठ मरीज स्वस्थ होकर घरों को लौट चुके हैं। राजधानी भोपाल में दो सौ चौहत्तर, जबलपुर में दो सौ तैंतालीस नए कोरोना मरीज मिले। वहीं होशंगाबाद में सत्तर नए मरीज मिले हैं। अब यहां कुल मरीजों की संख्या एक हजार दो सौ सत्ताईस हो गई है। इनमें से सात सौ इकहत्तर ठीक हो चुके हैं। खंडवा में आज चौदह नए मरीज मिले हैं। अब यहां कुल संक्रमित एक हजार तीन सौ चौदह हो गए हैं। कटनी में आज सैंतालीस नए मामले सामने आए। यहां कुल संक्रमितों की संख्या एक हजार बीस हो गई है। पन्ना में अट्ठाईस और नीमच में सोलह मरीज मिले हैं। मुरैना में आज पंद्रह नए मरीज मिले हैं। कुल संक्रमितों की संख्या दो हजार चार सौ अट्ठाईस हो गई है। इनमें दो हजार दो सौ सोलह ठीक हो चुके हैं। वहीं रायसेन में कुल संक्रमितों की संख्या एक हजार छिहत्तर है। इनमें आठ सौ अड़तीस स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ते हुए एक लाख से अधिक हो गई है। दूसरी ओर छात्रों की पढ़ाई का नुकसान इसके लिए राज्य में कक्षा नौ से बारहवीं तक की पढ़ाई के लिए कल से स्कूल खोले जा रहे हैं।
प्रदेश में पिछले 24 घंटों के दौरान 2600 से ज्यादा नए मरीज मिलने से कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर एक लाख तीन हजार से ज्यादा हो गई है। वहीं नवासी हजार से ज्यादा स्वस्थ हो चुके हैं। करीब बाईस हजार कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज चल रहा है। दूसरी ओर छह महीने के बाद प्रदेश में कल से सरकारी और निजी स्कूल आंशिक रूप से खोले जा रहे हैं, जहां कक्षा नौ से बारहवीं तक के छात्र शिक्षकों से जरूरी सुझाव लेने के लिए पालकों की अनुमति से स्कूल जा सकेंगे। वहीं शिक्षकों को नियमित रूप से स्कूल आना होगा। इस दौरान स्कूल परिसर में कोरोना प्रोटोकॉल का अनिवार्य रूप से पालन करना होगा। परितोष दीक्षित, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 27 सितंबर को आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। यह मासिक रेडियो कार्यक्रम की उनहत्तरवीं कड़ी होगी। लोग अपने विचार नमो ऐप या माई जीओवी ओपन फोरम पर भी साझा कर सकते हैं। टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य पर भी डायल कर अपने विचार रिकॉर्ड कराए जा सकते हैं। हाईकोर्ट की मुख्य पीठ जबलपुर और खंडपीठ इंदौर ग्वालियर में महत्वपूर्ण मामलों की सीमित सुनवाई 26 सितंबर तक के लिए बढ़ा दी गई है। इस दौरान ई फाइलिंग के साथ फिजिकल फाइलिंग भी की जा सकेगी। हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश अजय कुमार मित्तल के आदेश पर रजिस्ट्रार जनरल राजेंद्र कुमार वानी ने इसका सर्कुलर जारी किया है, जिसमें साफ किया गया है कि महत्वपूर्ण मामलों की ई फाइलिंग के साथ फिजिकल फाइलिंग भी की जा सकती है। पूर्व में कोरोना काल में सिर्फ ई फाइलिंग की सुविधा दी गई थी, लेकिन ई फाइलिंग में तकनीकी परेशानी आने की शिकायतें सामने आने लगीं। लिहाजा तीस मई से फिजिकल फाइलिंग की भी सुविधा दी गई थी। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के तिरसठवें अंक में आज शाम आप सुनेंगे कोरोना काल में मंदसौर में बेकार सामान से बच्चों के लिए उपयोगी खिलौने और अन्य सामग्री बनाने वाली आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के नवाचार पर खास रिपोर्ट। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है। राजधानी भोपाल में आज सुबह से ही चमकीली धूप खिली हुई है और उमस भरी गर्मी पड़ रही है। वहीं कल शाम राजधानी के कई इलाकों में तेज गरज चमक के साथ बारिश हुई। इससे तापमान में गिरावट आने से लोगों को उमस से राहत मिली। रायसेन, सीहोर, सतना, नौगांव में भी गरज चमक के साथ बारिश हुई। तवा बांध के तीन गेट कल शाम पांच बजे खोल दिए गए। तवा बांध से सोलह हजार क्यूसेक पानी आ रहा है। होशंगाबाद में नर्मदा का जलस्तर अभी नौ सौ अड़तीस और तवा बांध का जलस्तर एक हजार एक सौ छियासठ दशमलव तीन शून्य फीट है। उधर सीधी, इंदौर, गुना, रतलाम, उमरिया, मलाजखंड और धार जिलों में कल हल्की बारिश दर्ज की गई। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भारतीय जनता पार्टी भाजपा अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा के पिता अमर सिंह शर्मा के निधन पर मुख्यमंत्री ShivrajSinghChouhan, मंत्रियों, पार्टी पदाधिकारियों और अन्य लोगों ने शोक व्यक्त करते हुए उनके प्रति श्रद्धांजलि अर्पित की है। दमोह जिले के बेलढाना गांव के आंगनवाड़ी केंद्र में वितरित किए जाने वाले सत्तू के सेवन के बाद दो बच्चे बीमार हो गए। एसडीएम भारती मिश्रा ने मामले की जांच कराने के लिए कहा है। जबलपुर मंडल के रेल प्रबंधक संजय विश्वास ने कल नई दिल्ली कल नई कटनी स्थित रेलवे के विभिन्न विभागों का निरीक्षण किया। शिवपुरी जिले में आत्मनिर्भर भारत योजना अंतर्गत कृषक सहकारी सम्मेलन का कल आयोजन जिला सहकारी केंद्रीय बैंक द्वारा ग्राम ठोडा में किया गया। इस बुलेटिन में इतना ही। आप सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।